हो सकता है कि आपका बिजनेस बीमार है और वो आपको पता ही नहीं है आप तो बले बले ठीक चल रहा है कोई प्राब्लम नहीं है ऐसे गलत फेमी में हो सकते हैं चलो आए मैं इसके बारे में आज बात करूँगा कि आपका बिजनेस बीमार है बढ़ने रहा है आपको पता ही और फिर उसके लिए करें गया मेरा नाम है डॉक्टर दीपक गड़ेकर मैं पिछले 41 साल से बिजिनेस कोच कोच ट्रांसफोर्मेशनल कोच मोटिवेशनल स्पीकर हूं वैसे ही मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा जैसे नमुक्त तद्नियों पिछले 41 साल से अकॉला में पांच हॉस्पिटल चला रहा हूं और मेरा बिजिनेस के बारे में वीडियो आपने क्यों देखना चाहिए व कंस्ट्रक्शन का है और इसमें सबतर मैं गुरू हो रहा हूं तो मेरा प्रैक्टिकल एक्सपिजिएंस है थेरिटिकल एक्सपिजिएंस है पिछले 5 सालों से मैंने करीब-करीब एक करोड़ से ज्यादा रुपया खरचा कियोंगे अलग-अलग वरक्शॉप्स अटेंड कर स्थी परणे में और करीब-करीब हनंडेड की ऊपर वरक्शॉप्स कि हूंगे कि तो आईये बात करूंगा कि आपका बिजलेश बीमार है क्या बिजिएज में तीन एरिया मुखत वकिया एक एक ग्रोथ दूसरा है सर्विस और तीसरा है सपोर्ट यह तीन एरियास मूटे मुटे तौर पर रहते हैं पर ग्रोथ हो confident बिजनेस का बढ़ना यह कैसे होता है बिजनज का बढ़ना होता है मार्कि Agreement कि या होता है फिर किया हूब जब आप अपका नाम होता है Caleb मdade कोई किसी को जड़त पड़ियुत आपका नाम पहले आना चाहिए अथा है रड़ना मतलब को का कूला है टूथ पेस मतलब कोलगेट और हमारे जासा मानसिक इसको बीमारी वोटे डॉक्टर के तरफ चले जाओ किड़कर ऑस्पिटल जाओ ब्रैंडिंग है ब्रैंड तैयर हुआ है तो ब्रैंडिंग अलग है जिससे नाम होता है में बात करूं मार्केटिंग की जहां से लीड आती ह है रॉयən इंकॉइरि आपके तरफ चल के आती है तो वह मार्केटिंग उस से गुरॉफ होता है सेल्स जीकस्यवड और चाया है तो निए प्रोड़क्ट और सृविस और याो करते है तब sales बढ़ते रहता है तो यह हुक के जो सुई है समझें आbel कर चला रहे और स्पीड मेंटर की सुई ऐसी घूम रही है तो पूरी स्पीड जो विजनेस को आती है तो देखा scripts रहा हाँ वहाँ से आपका बिजिनेस बढ़ा हो रहा है मार्केटिंग और से बढ़ता है तो समझे पूरी स्पीडियो मेंट्री यहां तक आप वो बिजिनेस में ग्रोफ जो हो रहा है, वो मार्केटिंग और सेल्स से हो रहा है, आप मैनिफेक्ट्र होंगे, तभी मार्केटिंग जरूए है, क्योंकि न्यू कस्टमर लाना, आप प्रोफेशनल है, तभी भी न्यू कस्टमर लाना जरूरी है, आप फूलसेलर है, तभी औ आपको new customers आपके वह आना चाहिए और new customers आते हैं तो आपका business बढ़ते रहता है तो यह हो गया growth का प्रमूक कारण की मार्केटिंग अंग करोज बुआ मशन को अपनेन ञारेया वो सर्वीज में सर्वीज में क्या होता है बहुत बढ़िया सर्विस है वहां बटन दबाए बेल दबाए की लोग आते हैं जो चाहो वो पाऊगे जो मांगा हो मिल जाता है बहुत ही सर्विस है अच्छे लोग है बहुत ही मृदू है पर देलिवरी मतलब माल तयार करना राइट टैम पे डिलिवरी देना पेकेजिंग बहुत ही आकरशक पेकेजिंग है क्वालिटी ऑफ गुड्स होटल है तो बहुत ही टेस्टी फूर तो सर्विस है तो उससे आपका धंदा बढ़ता है मगर सर्विस से बहुत ज्यादा धंद सर्विस आपको मिलता है अपए थे मिलता है टीस आउसे बिजनेश नहीं बढ़ता है मकरू एसका बिजनेस का जो पर्दे के पीछे वह सपोर्ट और सब्तनी अपटा है फाइनांस बीलिंग अि यह एक्च्छी बिजनेस में बढ़ाने में contribute नहीं करता है support का एरिया तो यह तीन एरिया हो गया growth हो गया service हो गया और support यह तीन एरिया बिजनेस के है अब जो growth और आप जो पांच जो अलग-अलग एरिया इतना मतलब पांच items में आपको आता हूं जहां से business बढ़ सकता है business कोई भी business में बढ़ सकता है business नंबर एक growth जिसमें नंबर एक आएंगा leads बढ़ाना नंबर दो sales conversion कि sales कितना बेचते हो जितने leads आए उसको कितने लोगों को आप बेचते हो नंबर तीन average sales increase average sales increase से भी growth होता है मतलब एक customer आपके यह एक हजार रुपे का सब्सक्रामा ले रहा है और आपके पास में सव कस्टमर आ रहा है नेचरली एवरेज सेल से इंक्रीज हो गया तो डेफिनेटली ग्रोथ होंगा तो यह तीन आइटम है growth के leads sales conversion और average sales increase फिर चौथा जो है जो इंक्रीज रिपीट sales और इंक्रीज रेफरल्स और रेफरल्स मतलब mouth to mouth एक customer आपके यहां से खुश होके गया वह और लोगों को बोलता है और लोग आते हैं फिर वह भी खुश होते हैं वह चले जाते हैं फिर और लोग आते मतलब यह क्या हो गया अधिर रेफरल्स के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंट रहने से बहुत ज्यादा बिजनेस नहीं बढ़ता है मौट टो मौट बिजनेस बढ़ता है दस बारा पंदर रखके बढ़ेगा तो इंक्रीज रिपीट श्यादा मौट आप द्रखके बढ़ता है था उसके रिपेट जो चुंद लिए या उसने और रखके आया तब हो किसी को कमिशं ने पड़ता है यह रेफरिंग चार्जंद देना ने पड़ता है नहीं पड़ता है तो निए पांच जो आटम से जिससे बढ़ता है तेन उसमें के है वह है पहले तीन लीड्स सेल्स कर्मर्शन एवरेस इंक्रीज चाओ था इंक्रीज रिपीट सेल्स और इंक्रीज रेफरल्स तो यह जो पांच अंग है यह पांच एटम से जिससे बढ़ जाता है वह हमने देखें यह आपका बिजनेस ग्रो नहीं हो रहा है तो उसके तीन लख्शन जेड़ weill का लाउं नहीं है दो इसका मतलब बिजनेस ízनीचे चल करोएगा ऐसा बोल के अथ हो subject can Об !!! बढ़ना पड़ेगाने तो आप कम हो जाओगे है अब चल रहा है हम जैसी कि ए 22 आप रहेंगे बढ़ाएंगे नहीं, तो आप देखेंगे देरे देरे आपका graph नीचे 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 आ जाएगा revenue का profit का तो आपको business grow हो रहा की नहीं हो रहा कैसे मालूम पड़ेगा आप यहीं monthwise देखते हैं तो आपको मालूम पड़ेगा business grow नहीं हो रहा है number 2 sales team जो है वो sale नहीं कर रही है मतलो लोगता रहे लीड है मगर sales team माल नहीं बेच पार है इसलिए फिर growth नहीं हो रहा है number three आपके पास में monitoring system नहीं है और monitoring system नहीं है तो मालूम पे नहीं कि क्या हो रहा है अच्छी चल रहा है तो यह सब करना है कि वह बुजनेस्मन मौनिटरंग नहीं कर पा रहा है होई सारा दिन लगावाई sorry sorry is the उसक भी घरो है यह करो यह आंके निग्रा कि माल अक्षा बन रहा किनुए पैकेजिंग हो रा किन नियुए टिलीफों बिल भार रहा किने सब उसमें operations में दिन भर फोन पे लगा है चुट्टी नहीं ले सकता इंडिपेंडली लोग काम नहीं कर पा रहे हैं इसका मतलब उसको वहां मौझूद रहना पड़ता है और जब तक वहां मौझूद है तब तक की धन्दा चल रहा है और वो पूरा समय अपना अपरेशन में दे रहा है इसका मतलब क तो ऑनों कि हो रहा है कि सर्वीश्स जो है सर्वीश पांट जो है विजिनेस का हो हुए थिलडी नहीं है सपोड़ सब़ेशन में परढ़ लाहे है कि उधारी बहुत हो रही है, salary time पे नहीं हो रही है, लोग बोल रहे है salary नहीं हो रही है, आदा मेना हो गया, आदी salary होगी सिर्फ, पूरी salary होनी चाहिए तभी तक, तो सब यह जब है कि growth नहीं हो रहा है, हमने देखे लक्षेंट, तो फिर उसका solution क्या है, तो उसका solution है, कि आ आपको focused काम करना पड़ेगा, और आपको time का freedom हो, time का freedom होना जरूरी है, focus काम और time का freedom तभी मिल सकता है, जब आप service और support से बाहर आ जाओगे, देखो business बढ़ेगा, business कहां से बढ़ता है, business बढ़ता है कि आप marketing करो, leads लाओ, नए customers लाओ, नए customers आगे, माल बेचो, sales करो, और जो आरे customers, उसका average sales बढ़ा, यहीं से business बढ़ेगा न, service में और support में काम करके business बढ़ता नहीं है, और service में मतलब, माल की quality, माल का packaging, productivity कैसी चल रही है, production कैसा चल रहा है, time वहाँ, खड़े रहना पड़ता है, लोग time pass करते है, output नहीं देते है, तो पूरा businessmen का time जा रहा है, service और support में, तो business बढ़ाना है, तो क्या करना पड़ेगा, business बढ़ाना है, तो root पर काम करना पड़ेगा, जो मैं डॉक्तर हू, मेरे पास में सरदर्द लगे समझे, कोई आता है, तो सरदर्द आता है लेकर कोई, कहा कब से हो रहा है, सरदर्द दो मेने से हो रहा है, अचा ठी जाए गाए पुरा ठीक हो गए। दो दिन हो गए दवाई बंद कर दी फिर सरदत चल हो गए। इसका मतलब क्या है कि मैं सिम्टोमेटिक ट्रीट्मेंट कर रहा हूं। रूट कॉस में नहीं जा रहा हूं, तो सरदर्त हो क्यों हो रहा है, ब्रेन में तो कोई problem नहीं है, तो फुर रूट पर काम करना पड़ेगा, और रूट पर काम करना, इसका मतलब operations में घुशने का नहीं, support में घुशने का नहीं, वो area बिल्कुल बन एक businessman के लिए, systems लगाना, और system जदी आप लगाते हो, तो क्या हूंगा, system लगाएंगे, तो आदमी काम करेंगे, बिजनेसमन को ये skill नहीं की काम कैसे करवा के लेना, वो बोलता है कि क्या है, काम करती नहीं लोग, लोग अच्छे मिलती ही नहीं, तो फिर बिजनेसमन का time इजी, operations, service और support, यहां गया खड़ा है, खड़ा है, गल्ले पे बैठा है, खड़ा है, देख रहा है कि क्या हो रहा है, माल आया कि नहीं, माल गया कि नहीं, और वो पैकेजिंग हुआ कि नहीं हुआ, और वो उसका बिल दिया कि नहीं, और वो चेक लगा है कि नहीं, और वो बांस हो जाएंगा, और फल तो decision लेने की जरुवत पढ़ती नहीं है decision system में क्या decision लेना और फिर मालक के माँ जरुवत होती नहीं तो businessmen के पास में skill set नहीं है system बने का system बनके तो आपको operation में घुसना ही नहीं पढ़ेगा M.D.S.P. मतलब data पर control है क्या data will maintain है क्या नंबर दो people management सही है क्या leadership तैर हो रही इक्या और Number 3 system है क्या और importance ज़ि हम देखते हैं तो उल्टा number 1 systems है क्या Number 2 people management ही क्या people skills number 3 data manage कर रहे है क्या businessmen पर बनाने में उसके पास में स्किल सेट नहीं है, सिस्टीम बनाने में, उसको मालूम है बिजनेस कैसे करना क्योंकि उसके बाप ने किया था, या उसको मालूम बिजनेस कैसे करना क्योंकि उसके बाप ने किया था, या उसको मालूम बिजनेस कैसे करना क्योंकि हो कहीं सर्वि करता है क्या विसी है क्या विजी है तो विजी मतलब good हमारे culture में जो सुभद साथ बजे जाते रात को ग्यारा बजे आते कर बिली कि घरने को ठाइं लेके जाते तो businessman superman जैसा काम करता है और फिर business growth नहीं होता है असली काम businessman का तो एक दसवी फेल भी लड़का डॉमिनो पीजा में काम कर रहा है जो अमेरिका में पीजा बनता है वही पीजा आकोला में बनता है वही पीजा बनाना इवे अग्या डना या अग्यां अग्या बस्टाना बनाते loom है और जो अरच्छा करना पड़ता है। और जो आदमी को कैसा अच्छा करेंगे सिस्टिम आपके पास में है तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स आपके पास में है तो इसको कम अकल है वह भी आदमी आपके पास में काम कर सकेगा उसके लिए बहुत ज्यादा आदमी यजर्षणा ईंटलीजयंट एक्सपिरियंस आदमी कि जरुवत नहीं तो बोलосьमी मेरी कंपनी छोटी है मुसे क्या जरुवत हैसे सिस्टीम कि एस आफ जरुवत है जब आपके पास में सिस्टीम नहीं सुप नहीं तब तक आपको टैमार मिलेगा और प्र तो पैसा नहीं रहने के बावजुद भी आपको आद्मियों को रखना पढ़ेंगा सिस्टीम बनानी पढ़ेंगी सिस्टीम से आपको टाइम फ्रम मिलेगा और टाइम मिलता है तो फिर आप ग्रोथ पर काम कर सकोगे लोगों को मैनेज करना होगे बहुत है सब्सक्राइब आपके एक नए बिजनेस आपके सामने ही डाल दिया और आपका कॉम्पुटर बन गया मगर याद रखो समझ लो कि वो जो टेक्नीशन है जिसको ऐसा लगता है कि मेरे भरोसी ये बिजनेस बढ़ गया है जैसे खाता कुट्ता है बैल गाड़ी की नीचे चलता है उसको लगता कि मैं चल रहा हूं करके बैल गाड़ी चल रही है तो टेक्नीशन को जो लगता है कि मेरी वज़े से जंदा बढ़ रहा है वो जब अलग हो जाता है खुट का डालता है जंदा बैट जाता है क्यों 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 आपके पास में पैसा ना उसके पास में स्किल्स है जो जो आपने अभी सिखे है तुछ कहा है कि अमाल aurait अकल नहीं उसके बाशनें और पैस भी नहीं जो आपके पास में तो वह नहीं कर पाएगा डरों मत। पार एक अधोहहि यह दो आपके बिना धन्दा चलता नहीं है, इसका मतलब आप जेल में बंध हो, आपके बिजिनेस में आप बंध है, और you cannot grow your business if you are in the business, आप नहीं कर सकते हैं, लोग बोलते हैं कि मेरे को वहां इसलिए रहना पड़ता है, क्योंकि लोग टाइम पे नहीं आते हैं, अच्छे बताओ क आपके बास में जो लोग आ रहे हैं वो टाइम पे नहीं आते हैं, उन नॉंसेंस करते हैं, आप निकाल कुन देते हैं उनको, निकाल क्यों देते नहीं हो, इसलिए कि लगता है बिजिनेस मन को कि मैं इसको निकाल दूँगा, ये ट्रेन आदमी है, आज पाच्छे साल से मे जोत लोगोंको नाच्छे से में फटोल, वेड़न आते हैं, और पराने आदमीों को देख देख के वो भी पुरूने जैसे ही बन जाते हैं प्रॉब्लम होता है, तो आपको मैनेज करना होगा लोगों को भी और वो सिस्टम से होगा, नमबर तीन जो है महत वकाफ, जो है डेटा है, बहुत इंपोर्टन डेटा है डेटा है, डेटा है आपके पास में तो आपको वालू मालू मढ़ेंगा नही चुस्टमर कितना है इतना बड़ा डेटा है कंपनी आगे बढ़ेगी और इसके वज़ेसे लोग ज्यादा भाव में शेयर लेने को तयार रहते हैं डेटा बहुत महत बगा है तो आप डेटा भी रखते हो देटा ही लिए यह अध धिनीज आपको ₹300 अक्लिच में अधिर और दन्स पर्शक्रों कोहिए फक्सक्रों कोश्व्स जर तो तक मारे तरफसे को सिस्टिम बनाके देशिसक्ते system के लिए माको coaching कर सकते है system के लिए में आपको coaching करता हूँ आप walka system बनाते हो और पको कोई भी business रहो आपका business chartered accountant का रहे professional रहे wholesaler रहे trader रहे manufacturer रहे कुछ भी रहे आपके पास system डालके दे सकते है manpower कैसी handle करना वो हम आपको सिखा सकते है ताकि आप फ्री हो जाएंगे आपके बिजनेस से और आपका फटापट फटापट होता शिरू हो जाएंगा आपको अच्छा लागा वीडियो तो जो लोगों को शेर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, टैंक यू बेरी मच